इंडियन पॉलिटी चल रही है पार्ट नमबर सेवन जिसमें हम कॉंस्ट्टिशन बॉडिस देख रहे हैं सभी ठीक है एम लक्षमी कांथ की बुक है और चैप्टर नमबर 47 एकॉर्डिंग तो फॉर्थ एडिशन तो चाहिए पुराना एडिशन है थोड़ा ही पुराना इत यह हमने रिडाउट कर ली है आप जाके यह सारी जो है वीडियो एक एक देखेगा काफी जादा नौलेज आप गेन करेंगी इसके थू एजी ऑफ दस्टेट ठीक है और वो के जोनल ऑफ दस्टेट के बारे में आज हम डिस्कुस करने जा रहे हैं तो जैसा कि हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ा था है टॉर्णी जोनल ऑफ इंडिया जो कि आर्टिकल 76 में बताता है उसके बारे में तो वहीं पर एडवोकेट जनल ऑफ दस्टेट यह कौन से आर्टिकल में है आर्टिकल 165 ठीक है तो यह प्रोवाइट करता है दो ओफिस ऑफ द एडवोकेट जनल होता है न वैसे ही यह इंड्रो में आपको याद अखते है 165 आर्टिकल एंड हाइस्ट लो ओफिसर ऑफ द स्टेट वहां पर हमने 76 की बात की थी आर्टिकल की यहां पर 165 दो चीजी आपको यहां पर याद अखतनी है अब एपोइंट में टर्म की बात कर लेते हैं तो कोन इसके लिए क्वालिफाइड है तो जज्ज ओफ हाई कोट ठीक है और यह तो इंपोर्टेंट है ही कि मस्ट बी दा सिटिजन ओफ इंडिया तो वहोना ही चाहिए और हैल्ड दा जूडिशल ओफिस फॉर टैन इयर्स यह भी हो सकता है मस्ट हैल्ड दा जूडिशिल ओफिस फॉर टैन इयर्स ठीक है या फिर वह एड़ोकेट हो सकता है ओफ हाई कोट टैन इयर्स तक ठीक है और इसकी जो टर्म है न वह कॉंस्टिट्यूशन के अंदर डिफाइन नहीं है और कॉंस्टिट्यूशन देज नोट कंटेन दा प्रोसीडर एंद ग् कहाता खुंद देखा गया घ्रमट कि जो ग्वशनर की प्लैजर तक यह काम करेंगे जब तक ग व nets चाहेँग तब तक यह काम कर सकते हैं और और इमूब कों करेगा इनको गवर में और रिमूब करेगा इसम subcar सकता है और या बिंग्य कर सकते हैं ओपिस को एपना रेजिग करते हैं अगर गुवर्मेंट ही तूट जाए जब कौनसी लों मनिस्टर ही नहीं रहेंगे जो कि इनको एडवाइस करते हैं तो यह भी इनका भी जो काम करने का टाइम पिरेट है वो फिनिश हो जाता है ठीक है और इनकी रेमोनेरेशन कौन डिसाइड करते एडवोकेट जर्नल की जो की कॉंस्टियूशन में बिल्कुल भी डिफाइन नहीं है तो वो भी गुवर्नर ही डिस यहां पर 165 यह चीज यहां तक नहीं है वहां पर हमने कंट्री का वह यह असला ओफिसर यहां पर स्टेट का है अपॉइंट्मेंट की बात करें वहां पर प्रेजिटेंट था यहां पर गुवर्नर है क्वालिफिकेशन में थोड़े से चेंज़ है वहां पर सुप्रीम कोर मतलब गुवर्मेंटी टूच जाएगी तो इनका भी फिनिश हो जाएगा वर्क वहां से काम करने का उसके बाद हमने देखा कि यह जो रिमूवल है अपना मतलब अगर यह चोड़ना चाते है तो किसको सोपेंगे अपना गुवर्नर को वहां में प्रेजिटेंट को सोमते इनका जो कि कॉवर्नर करेंगे और अटर्नी जर्नल का प्रेजिटेंट करेंगे तो यह सारा कुछ आपका पॉइंट में टर्म्स में आगया अब हम ड्यूटी एंड फंक्शन देख लेते हैं तो चीफ लाओ ऑफिसर ऑफ गवर्मेंट ऑफ इंडिया की कुछ मतलब ड्यू जो लीगल मैटर्स होते हैं उनमें जो भी इनको रेफर्ड किये जाएंगे गवर्नर के द्वारा जो भी गवर्नर इनको लीगल मैटर्स बताएगा उनमें यह एडवाइस करेंगे स्टेट को दूसरा यह परफॉर्म करेंगे अपनी ड्यूटी जो भी गवर्नर इनको और जो लोग के अकॉर्डिंग होंगे उसमें ये अपने फंक्शन को डिस्चार्ज करेंगे उसके बाद इनकी जो पर्फॉर्मेंस होगी ओफिशल ड्यूटिज एडवोकेट जनल जो है एंटाइटल है टो अपीयर विफोर एनी कोट ओफ लाव वीदिन दा स्टेट तो ये किसी भी कोट में जा सकते हैं किसी बाद चली चली अब स्टेट की क्योंकि ये स्टेट वाइस होते हैं फरदर इनके राइट क्या होते हैं क यह right to speak, जो हमने वहाँ पर भी देखा था, ठीक है, टॉर्णी जनल में, ठीक है, यह proceedings में जा सकते हैं, किसी भी houses में, अगर दोनों houses है, state के अंदर तो दोनों में जा सकते हैं, तो both the houses of the state legislature, ठीक है, or any committee of the state legislature, of which he may be named as a member, ठीक है, उसके बाद, इनके पास right to vote नहीं होता, यह बहुत important है, ठीक है, but without the right to vote, और यह सभी हर परकार की privileges and immunities, जो है, जैसे member of state legislature होते हैं, जो उनको मिलती है, वैसी ही same, जो है, advocate general को भी मिलती है, तो यह आपको कुछ बाते इनकी ध्यान रखनी है, यहाँ पे judicial office के, जब हमने बात की थी न, तो उसका मतलब यह था, कि office within the judicial service of the state, ठीक है, तो यह छोटा सा topic था, advocate journal के बारे में, इसका जो main, जो था, वो इसका article था, जो की 165 था, वो आपको ध्यान रखना है, ठीक है,